हमें एक fan मिले शातलाई से, मेरे को पता नहीं क्यों इतनी ठंड सी पड़ जाती है।
तां भी तुसें ब्याह कर सकदे।
तो hello guys, welcome back to my YouTube channel. और आज की सुबह बहुत ही बैड हो रही है, शाम भी पिछली बहुत ही बैड हुई क्योंकि लाइट कल शाम से नहीं है। और रुको, गाड़ी आ रही है, उसको जाने देते हैं, आवाज़ आएगी बहुत ज़्यादा। हाँ तो मैं क्या बोल रहा था कि कल शाम से लाइट नहीं है, आज सुबह भी नहीं है। और मैं थर्ड एपिसोड शूट करने वाला था, मैं सोच ही रहा था कैसे करूँ। तो को चाहिए किसी एक बंदे की हेल्प। तो जिसने स्क्रिप्ट लिखी है, जिसने पूरी लिखी है जेन्युइनली, उसने ही लिखी है, तो मैं उसी की हेल्प लूँगा अभी फ़िलहाल। तो मैं उसको लाने ही जा रहा हूँ। तो मैं उसको लाने जा रहा हूँ शातलाई, और कुछ सामान भी है वो भी लेना है, तो अंकित को लाने जा रहा हूँ, मैं आपको बता देता हूँ। और वैसे मैं ये वाला ब्लॉग नहीं बनाने वाला था, बट इंटरेस्टिंग चीज़ है तो मैंने सोचा चलो बना ही लेते हैं। वैसे बैटरी भी 40% है, मतलब पावर बैंक भी पूरा डेड है। एक लाइट बची थी उसमें, वो भी मैंने यूज़ कर ली पूरी रात को क्योंकि फ़ोन डेड हो चुका था पूरा। और फ़िलहाल अभी तक मैंने वीडियो भी एडिट नहीं की, वो शादी वाले एंड वाला पार्ट बस कटिंग की है, बाकी कुछ ऐड नहीं किया उसमें। तो अभी घर आके वो भी करना है। अभी देखते हैं क्या जुगाड़ होता है, अगर लाइट आ जाती है तब तो बहुत सही रहेगा, नहीं तो फिर जुगाड़ जुगाड़ और जुगाड़ ही रहेगा। तो अभी चलते हैं सीधा शातलाई, क्योंकि मैं खड़ा हूँ रोड पे, मुझे यहाँ से टर्न करना है इस साइड को। तो चलते हैं, अभी अंकित के घर से निकलने वाले हैं और गर्मी हो रही है यार। तो अभी हमें एक fan मिले शातलाई से, मैं नाम भूल गया, रजत से हेलो।
रजत। हेलो भाई।
तो ये जा रहे हैं घास काटने, भाई पहाड़ी बंदे हैं, काम तो करना पड़ता है। ठीक है, बाय बाय।
गौर भाई, Bye bye.
तो अंकित भी अभी निकला अपना घर का काम समेट के, तो निकलते हैं अभी घर की ओर। शूट कर रहे हैं मैं और अंकित। अंकित कैमरा पकड़ के खड़े हुए हैं, हमने थोड़ा सा पार्ट शूट कर लिया है और ये चीज़ें यूज़ कर रहे हैं इसमें।
मिंजो पांदा
तो अभी फ़िलहाल 10 या 20 सेकंड का शूट किया हमने, और अभी टाइम हो रहा है 1 या 1:30 बज चुके हैं, टाइम भी नहीं देखा, सीधा काम पे लग पड़े हैं। तो चलिए अभी शूट करते हैं नेक्स्ट। और ये बहुत ही टेंशन में है, इसके ऊपर बहुत स्ट्रेस है। अभी नींबू जूस ब्रेक हुई है, अभी नींबू जूस बना के लेके आया हूँ मैं अंकित के लिए।
और मिंजो मत पांदा विच कहना फिर दूजी बार आओ नहीं तेरे घर।
तो अभी इसका कहना है बार बार कि मेरे को मत डालो बीच में, बट इसको आना ही पड़ेगा बाद में भी। सुनो सुनो, तियां अंकल पुच्छी ना, मैं चल मैं तो जी बस कुछ नहीं हलते तो घरे इ'यां लाना बैठना घरे यार, बस इ'यां बस फिर कटोई कल ते कुछ नहीं, फिर ताल फिर ही उसका आंटी आवाज़ कटनी नहीं बच्चा, कुछ तो करना ही पौना ना बड्डा, ठीक है।
बेले जेह्ड़ा नहीं आखिर रोस्ट होई ओह्दे बिच।
अच्छा हे गाइस, तो अभी हम शूट फिर से स्टार्ट करने वाले हैं और वो छुपे रुस्तम गिटार बजा रहे हैं उधर।
तू भी टेढ़ा बैठुआ।
हाँ जी अंकल जी, आंटी हाँ। तो गाइस हमने हाफ शूट कर लिया है, मेन जो उसका मतलब स्टार्टअप है, मेन स्टार्टअप हमने शूट कर लिया अभी। Ankit भी थोड़ा अभी स्ट्रेस में आ गया है, बहुत टेंशन में इसने शूट किया है।
अरे
<laughs> तो मतलब अभी हम लंच करने जाएंगे, सेलफोन चार्ज पे लगा देंगे क्योंकि लाइट भी मैंने आपको बताया था सुबह, मतलब पिछले शाम की गई है तो अभी कुछ टाइम पहले आई है, तो अभी सेलफोन चार्ज पे लगाएंगे, हम लंच करने जा रहे हैं। तो चलिए फिर चलते हैं।
मैं नहीं मार इस व्लॉग इस तरह करने मार मैं मेरा
<laughs> और ये आना नहीं चाहता ब्लॉग में, बट इसका लाया जाएगा ज़बरदस्ती।
वही हो सकता है।
तो अभी हमने लंच कर लिया और अभी हम थोड़ी रेस्ट करेंगे, फिर उसके बाद कंटिन्यू करते हैं। वो लेटे पड़े हैं साहबजादे, और ये मैं लूँगा तेरे को है मेरी कसम।
ए मिनट दीजो, ए मिनट दीजो।
तो अभी हम रेस्ट करते हैं, फिर उसके बाद फिर से कंटिन्यू करते हैं।
बोल क्या बोलना चाहता?
मैं बोलना चाहता भी जरूरी नहीं है मुंडो सरकारी नौकरी वाला हो, अगर प्राइवेट वाला भी है तां भी तुसें ब्याह कर सकते।
बस कट।
और साथ ही साथ पैसा भी ज़रूरी है, बट ऐसा भी नहीं है कि पैसा ही सब कुछ होता है आगे,
ये तो कुछ लोगों की सोच ऐसी हो गई।
बट साथ ही साथ ऐसा भी है कि पैसा ही सब कुछ नहीं होता है, बट ज़रूरी भी होता है।
अरे पुट्टा बल्ली
तो गाइस फाइनली हमारा शूट ख़त्म हो चुका है और Ankit बहुत ही थक चुका है और वे बहुत ही थका हुआ है बेचारा, इतना थक गया है कि 4:30 के करीब नहीं 5 बजने वाले I think so.
नहीं पाना वीडियो मार वीडियो।
और बहुत टाइम लगा, मतलब क्योंकि स्टोरीज़ की थी, एक्ट मैं कर रहा था तो मेरे को टाइम लग रहा था उस चीज़ में। मैं बार बार इससे डायलॉग पूछ रहा था और ये परेशान हो गया था मेरे को डायलॉग बता बता के। अभी हम एक शॉर्ट वीडियो बनाने वाले हैं, वो बनाएंगे। और ये टेम्पर, ये शॉर्ट टेम्पर्ड बंदा है, ये बहुत टेम्पर कर रहा है, गुस्सा कर रहा है कि क्यों मेरे को बार बार वीडियो में ले रहा है, लेकिन इसको अभी समझ नहीं आएगा, इसको बाद में वो चीज़ें समझ आएंगी। Fan हमने ऑफ रखा था क्योंकि अभी मैंने जस्ट ऑन किया, साउंड आ रही थी इसकी, तो वो भी एक रीज़न था। और बाकी गर्मी भी हो रही थी, बहुत सी चीज़ें हुई। तो चलिए अभी हम शॉर्ट वीडियो बना लेते हैं, उसके बाद इसको छोड़ने जाएंगे इसके घर। तो अभी Ankit को छोड़ दिया है और वो भाग रहा है, देखो बाय बाय। <laughs> तो अभी हम घर चलेंगे और दीदी को स्कूटी सिखाएंगे। तो फाइनली हम आ चुके हैं अपने घर वाले ग्राउंड में, जो घर के सामने नीचे। बट अभी ये ग्राउंड रहा नहीं उतना ख़ास, घास बहुत हो गया, मतलब बड़ा बड़ा वाला। वैसे फ़िलहाल कहीं बीच बीच में बहुत अच्छा है। तो वो जा रहे हैं दीदी, वहाँ पहुँच गए, वो ट्राई कर रहे हैं अपना। और मैंने उनको एक राउंड लगा के मतलब खुद बैठ के बता दिया कि यहाँ यहाँ से जाना है और ये ये जगह है, बाकी कहीं और मत जाना है ऐसे, क्योंकि बारिश हो रखी है तो बाकी जगह में कहीं कहीं जगह फिसलन भी है। और भाई यहाँ पे बगुले बैठे हैं और वो उड़ नहीं रहे, ऐसे ऐसे नहीं उड़ रहे, ज़रा सा भी डरा रहे हैं तब भी नहीं इतना उड़ रहे, आगे पीछे हो रहे हैं। और बहुत ही प्यारे लग रहे हैं देखने को। मैं आपको उनको दिखाता हूँ, अभी उड़ने वाले हैं, चार तो उड़ गए मेरे सामने ही अभी, तो मैं आपको दिखाता हूँ। और इतने प्यारे लग रहे हैं। और वहाँ दीदी से स्कूटी बंद हो गई है, अभी वो उतर के सीधा कर रहे हैं उसको। और यार कसम से क्या ही नज़ारा लग रहा है अभी, वाह यार। ये तो मतलब जब ऐसी ऐसी चीज़ें होती है ना तो मेरे को पता नहीं क्यों इतनी ठंड सी पड़ जाती है ऐसे, तो मज़ा आता है। चलिए अभी दीदी आने वाली है तो उनका भी एक अच्छा सा शॉट ले लेते हैं। मैं ट्राइपॉड नहीं लाया हूँ बट फिर भी ट्राई करूँगा मैं। Good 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 good. यहाँ पे पानी रुका हुआ है तो मेरे ख्याल से वो बगुले यहीं के लिए रुके थे और I think यहाँ से वो फ्रॉग्स वगैरह खा रहे होंगे पक्का। जहाँ तक मेरा आइडिया है वो यहाँ से ढूंढ ढूंढ के खा रहे थे और है भी यहाँ पे। तो ज़्यादातर जब मैं आया था स्कूटी लेके इस साइड से, मतलब यहाँ से पूरा टर्न मार के यहाँ को आया था, तो इसी साइड में बैठे हुए थे। फिर जैसे स्कूटी में यहाँ से लेके गया तो उड़ के उस साइड बैठ गए थे और फिर तो मैं आगे चला गया था उस साइड, फिर वो इस साइड को हो गए थे और फिर भाग लिए। बाकी यहाँ से नज़ारा देखने में बहुत ही प्यारा लगता है। वो सामने बाबा बालक नाथ जी है और वहाँ जैसे हमारे घर है। और ये हमारा ग्राउंड है फ़िलहाल। पहले ये बहुत ही अच्छा हुआ करता था बट अब भी अच्छा है, इतना भी ख़राब नहीं है, लेकिन है बस थोड़ा बारिश की वजह से और ज़्यादा हरियाली और घास ज़्यादा बड़ा हो गया है इसीलिए। और अभी मेरे को दी दिखाई नहीं दे रही कहाँ पे है, बस गिरे ना, वैसे गिरते नहीं है वो, उनको मैंने बता दिया आइडिया। मतलब मैं सिखाता हूँ तो मैं एकदम बेस्ट तरीके से सिखाता हूँ और डराता भी हूँ और सिखाता भी हूँ। डराता इस तरह से हूँ कि अगर कुछ हुआ तो भाई आपके ऊपर है, मेरे ऊपर नहीं है। और मैं बैठ के ज़्यादा नहीं सिखाता, पहले पहले अकेले सीखो सीखो सीखो, पहले खुद का बैलेंस बना लो फिर दूसरे को बिठा। चलिए अभी बातचीत यहीं पे ख़त्म करते हैं।
नेक्स्ट देखेंगे क्या होता है क्या नहीं। हे गाइस, तो मैं अभी घर पहुंच चुका हूं और मैंने चेंज भी कर लिया है। और ये वाला ब्लॉग हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। और जो चैनल पर नए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसी तरह प्यार करते रहिए। मिलेंगे अब नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय बाबे दी।